नमस्कार दोस्तो मैं आजया सुआगत करता हूँ आप सभी लोगों का टेक्निकल शिवानशी यूट्यूब चैनल में और दोस्तो आज किस वीडियो में माप लोगों को बताऊंगा कि पैजयाप एप्लिकेशन के जरी आप लोग आपके electricity के बिल को कैसे पेक कर सकते हो जी हाँ दोस्तो और पैजयाप एप्लिकेशन की तरब से अगर आप लोग आपके बिजली के बिल को जमा करते हो तो उस पर आप लोगों को अच्छा-काशा cashback देखने को मिल जाता है तो उसे आप लोग कैसे earn कर सकते हो उस सब के बारे में आप लोगों को इस वीडियो में पता लगने वाला है वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आप लोगों को एक बात जरूर बता दू के पेजयप application वीडियो सिरीज पर ये हमारा तीसरा पार्ट है इसके दो पार्ट अगर आप लोगों ने नहीं देखे हैं साथ में ही बैल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि फ्यूचर में अपलोड होने वाली वीडियो का लिंक आप लोगों को सबसे पहले मिलता रहे और ये इसलिए भी जरूरी है क्योंकि पैजयप से related जो हमारे सारे वीडियो है उनके उपर मैंने अलग से आप लोगों के एक प्लेलिस्ट दे रखी है चैनल के उपर जिस पर क्लिक करके आप लोग पैजयप से related हमारे सारे वीडियो देख सकते हो जिनमें कि मैंने आप लोगों को explain कर दिया है कि पैजयप application क्या है KYC वहाँ पर कैसे complete करे जा सकती है add बने आप लोग कैसे कर सकते हो वो सारी चीज़े आप लोगों को इन दोनों वीडियोज में बता दी गई है तो आप लोग इन दोनों वीडियोज को देखने के साथ साथ ही वीडियो में दिये गए पैजयप application के पैजयप application के जरिये आप लोगों का अकाउंट क्रेट कर सकते हो तो यहाँ पर दोस्तो आप लोगों ने मेरे पिछले वीडियो में देखा होगा कि यहाँ पर उपर जो मेरा wallet balance था वो पहले यहाँ पर 220 रुपय का था और यहाँ पर अभी आप लोगों को 1160 रुपय दिखाई दे रहे होंगे जो कि मैंने यहाँ पर add कर लिये हैं क्योंकि यहाँ पर मेरा जो electricity का bill है वो यहाँ पर 1160 रुपय का है तो यहाँ पर extra मैंने 940 रुपय की add मेनी कर लिये है और यहाँ पर total में मेरा balance हो चुका है जो कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो तो चलिए यहाँ पर अभी बात कर लेते हैं offer के बारे में जहाँ पर से हमें electricity का bill पे करने पर cashback देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर उपर आप लोगों को three lines पर क्लिक करना है और नीचे आप लोगों को यहाँ पर offers पर क्लिक करना है अभी दोस्तों यहाँ पर offers में आप लोगों को काफी जारे offers देखने को मिल जाएंगे जैसा कि यहाँ पर अभी आप लोग देख सकते हो यह जो offer आई यह big basket के लिए है जो कि हमारे किसी काम कर नहीं है नीचे आप लोगों को एक offer देखने को मिल जाएगा जो कि है recharge promo code के लिए जिहां दोस्तों यहां पर recharge करकी एक promo code फैजेप हर महीने अपने platform पर लाता रहता है जिसमें आप लोगों को 10% cashback मिलता है up to 100 रुपे का और minimum transaction भी आप लोगों को 100 रुपे की करनी होती है और वो cashback आप लोगों को कौन कौन से recharge देखने को मिल सकता है यह आप लोग यहां पर देख सकते हो और हमें जिस promo code का वेट था या हमें जिस promo code से cashback मिलने वाला है वो यहां पर अभी आप लोगों का देख सकते हो जो की है bill पे इसमें आप लोगों को 5% का cashback मिलता है जो की up to 100 रुपे तक का होता है और minimum transaction भी यहां पर आप लोगों का bill 200 रुपे की और अगर आप लोग पेज़ेप के जरीए अपने bill को pay करते हो तो उस पर आप लोगों को 5% cashback के इजाब से जो cashback देखने को मिल जाएगा जो की आप लोगों के account में within 10 days credit कर दिया जाता है यहां दोस्तो इस चीज़ के लिए आप लोग वरी मत कीजिए कि आप लोगोंने पेज़ेप के जरीए कोई bill जमा किया है उसमें आप लोगोंने bill पे प्रमो को यूज भी करा है और अभी तक भी आप लोगों को अगर cashback नहीं मिला है तो उस चीज़ के लिए आप लोग वर यहां पर एज किये जाते हैं जो कि सच में हमारे लिए यहां पर काफी जादा useful होते हैं और नीचे भी इनके आप लोगों को काफी सारे offers देखने को मिल जाएंगी जो कि fresh menu, domino's, pizza, kata sky और भी काफी सारे offers हैं अगर आप लोग चाहो तो इने one by one देख सकते हो तो यहां पर म आप लोगों को आपका electricity का bill pay करना सिखा देता हूं तो यहां पर आप लोगों को smart buy में यहां पर recharge और bill pay पर क्लिक करना है जैसे ही आप लोग recharge और bill pay पर क्लिक करोगे तो यहां पर आप लोगों को काफी सारे options देखने को मिल जाएंगे तो नीचे आप लोगों को utility और bill pay में देख सकते हो जिसकों कि हमें जो है अपलाई करते हुए हमारे cashback को earn करना है और यहाँ पर मैं आप लोगों के एक बात और बता दूँँ कि आप लोग अगर electricity का bill pay करने जा रहे हो तो आप लोगों के लिए ये चीज मस्त है कि आप लोग बिल पर प्रमो कोड को यूज करो जिहां दोस्तों यहाँ पर ये चीज बहुत जारा जोरूरी है अगर आप लोग प्रमो कोड अपलाई नहीं करोगे तो आप लोगों को cashback नहीं मिलने वाला तो अभी electricity का बिल पर करने के लिए आप लोगों को यहाँ पर electricity पर click करना है अभी जैसे ही आप लोग electricity पर click करोगे तो यहाँ पर आप लोगों का जो electricity board है उसे यहाँ से आप लोगों को choose कर लेना है For example, जैसे ही आप लोग इस drop down menu पे click करोगे, तो यहाँ पर आप लोगों को काफ़ी सारे electricity boards देखने को मिल जाएंगे, उसमें से आप लोगों का जो electricity board है, उसे यहाँ पर आप लोगों को choose कर लेना है, For example, यहाँ पर मेरा electricity board है, वो है JVVNL, तो यहाँ पर आप लोग देख सकत फिजिकल बिल पर ही देखने को मिल जाएंगे, जो कि आप लोगों को कुछ ऐसे दिखने वाले हैं, तो चलिए यहाँ पर मेरे k-number answer कर लेता हूँ, और दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को k-number एकदम correct डालने होंगे, तहीं ऐसा ना हो कि आप लोगों ने wrong k-number डाल दिये ह और किसी और के बिल को जमा कर दिया हो, electricity board और k-number डालने के बाद में आप लोगों को नीचे confirm पर क्लिक करना है, जैसे ही आप लोगों की बिल डिटेल्स निकल कर आ जाएंगी, जिसे कि आप लोगों को आपके physical बिल से match करवा लेना है, तो यहाँ पर मेरा सारा कुछ accurate है, त पेनाओ पर क्लिक करता हूँ, आप लोगों को भी सारी चीजे match करवा लेनी है, देन पेनाओ पर क्लिक करना है, अभी दोस्तों यहाँ पर सबसे main बात आ जाती है, जहाँ पर आप लोगों को आपका promo code apply करना है, यह चीज़ आप लोगों को आपका bill amount और नीचे आप लोगो को go to promo code का section दिखाई दे जाएगा, जहाँ पर आप लोगों को bill pay promo code को apply करना है, तो से लिए यहाँ पर मैं bill pay promo code को डाल देता हूँ, और उसके बाग में नीचे यहाँ पर आप लोगों को approve पे क्लिक करना है, जैसे ही आप लोग bill pay promo code दे देते हो, नीचे यहाँ पर आप लो हो चुका है, और यहाँ पर यह चीज़ आप लोगों को दिखाई दे जाए तो यह चीज़ आप लोग समझ लिएगा कि आप लोगों को cashback definitely यहाँ पर मिलने वाला है, बेसक यहाँ पर यह जोग 10 days से जादा का time ले सकता है, लेकिन आप लोगों को within 10 और 15 days के अंदर अंदर जो हो cashback मिल जाता है, तो यहाँ पर आप लोगों को अभी जो हाँ आपका payment matter चूज कर लेना है, जो कि आप लोगों को यहाँ पर इस drop down menu पे click करते हुए, निकि आप लोगों के आपके payback card को select कर लेना है, क्योंकि यहाँ पर हमने add money करी है, वो payback card में ही है, और जैसे ही अभी आप लोग देख सकते हो, मेरा जो bill है वो यहाँ पर successfully pay हो चुका है, अगर आप लोग चाहो तो यहाँ से आप लोग जो है invoice भी download कर सकते हो, invoice अगर आप लोग देखना चाहो तो वो यहाँ पर आप लोग प्लिक करके देख सकते हो, और यह bill जो है यहाँ पर within 5-10 minute जो अपडेट हो जाता है, आप लोगों आप लिल यहाँ से successfully pay हो जाता है, आप लोगों के पास में maybe message भी आ जाएगा, जैसे ही आप लोगों का बिल जो है यहाँ पर successfully pay हो जाएगा, तो बस दोस्तो ठीक Sam procedure को follow करते हुए, आप लोग भी आपके बिल को जमात कर सकते हो, खिलाल आप लोगों के वीडियो पसंद आया होगा, अगर आप लोगों के वीडियो पसंद आया है तो फिस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जोग कीजिए, जन्यवाद